दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का अपना channel IND Hindi tech में। दोस्तों इस video में हम बात करने वाले हैं paytm SBI credit card के बारे में। यदि आप paytm का sbi credit card लेना चाहते हैं तो आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहिए। ये जो है All india delivery start हो चुकी है, जो कि लगभग पिन कोड लगभग सिटी में अब आपको जो है paytm का sbi credit card दिया जाएगा। जब paytm का sbi credit card launch किया गया था तो कुछ सिलेक्टेड सिटी में ही डिलीवर कराया जाता था, लेकिन जो है अब जो है लगभग सिटी में डिलीवर कराया जा रहा है। तो आप जो है एक बार चेक जरूर कर लीजिएगा। देखिए दोस्तों, प्री क्वालिफाइड के तहत हम आपको आज जो है paytm का sbi credit card को अप्लाई करके दिखाएंगे, जहां पर पूरा प्रोसेस हम आपको दिखाने वाले हैं। आप video के अंत तक बने रहिएगा। paytm का sbi credit card दो वेरिएंट के साथ उपलब्ध है, जिसके बारे में हमने एक डिटेल में वीडियो बना दिया है कि कैसे आप लोगों को इस पर कैशबैक मिलता है और किस तरह के बेनिफिट आपको मिलते हैं, क्या एनुअल चार्ज होने वाला है, इस पर हम डिटेल में वीडियो बना चुके हैं। तो अगर आप वीडियो देखे होंगे तो आपको पता होगा। अगर आप वीडियो नहीं देखे हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने सबसे ऊपर लिंक दे दिया है, उस पर क्लिक करके आप काफ़ी आसानी से वीडियो को पहले देख लीजिएगा। तो यहाँ पर हम paytm ऐप पर मौजूद है, जो हम आपको दिखा देना चाहेंगे। यहाँ पर स्लाइड होता हुआ बैनर में आपको एक ऑप्शन नजर आ सकता है, टू थ्री प्रतिशत अनलिमिटेड कैशबैक वाला on all transactions with pre qualified Paytm SBI credit card, जहां पर अप्लाई करने पर पाँच सौ रुपया का कैशबैक भी लिखा आएगा। तो यहां पर जो है आज इसी पर क्लिक करके हम आपको पूरा डिटेल के साथ बताने वाले हैं। अगर आपको बैनर यह शो होता है तब आप समझ जाओ कि आपके एरिया में आपके इधर डिलीवर होगा और आप जो है काफी आसानी से paytm का यह sbi credit card को प्राप्त कर पाएंगे। तो यहाँ पर सिंपल से हम इस वाले बैनर पर क्लिक करेंगे। बैनर पर क्लिक करने के बाद थोड़ा सा इंतजार करते हैं, यहाँ पर जो है लोडिंग लिया जा रहा है। अब हमारे सामने कुछ इस प्रकार की इंटरफेस नज़र आ चुके हैं। paytm अकाउंट में जो भी हमने डिटेल दे रखा है, जैसे अपना फुल नेम, उसके बाद यहाँ पर जो है PAN number, date of birth, जो भी डिटेल हम इससे पहले दे रखे हैं वो यहाँ पर नज़र आ रहे हैं। यहाँ पर दोस्तों हमें एंटर क्या करना है वो बता देते हैं। देखिए हमारा फुल नेम दिया गया है, अगर कोई गड़बड़ है तो यहाँ से बदल सकते हैं। उसके नीचे में मदर्स फर्स्ट नेम एंटर करना है, याद रखिएगा मदर्स फर्स्ट नेम एंटर करना है, मदर्स लास्ट नेम इसमें एंटर नहीं करना है। उसके बाद यहाँ से नेशनैलिटी सेलेक्ट करनी है जो कि इंडियन रहेंगे। उसके बाद यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ तो डली हुई रहती है। पर्सनल ईमेल, जी हाँ पर्सनल ईमेल जो है यहाँ पर डालनी होगी। उसके बाद जेंडर को सेलेक्ट करना है, तो हमने अपना जेंडर को सेलेक्ट कर लिया है। सेलेक्ट करने के बाद नीचे जो है एड्रेस की ऑप्शंस आता है, जो कि करेंट होम एड्रेस आपको एंटर करना है।
जहां पर आप मौजूद रहेंगे, जहां से आपका डॉक्यूमेंट कलेक्ट किया जाएगा और जिस एड्रेस पर आपका वेरिफिकेशन होगा ना, उस एड्रेस पर आप मौजूद रहेंगे, वही एड्रेस आपको यहाँ पर डालनी है, जो कि पहले से सेव जितने भी एड्रेस रहेंगे यहाँ पर नजर आ जाएगा। अगर आप कोई नया डालना चाहते हैं तो ऐड न्यू वाले ऑप्शंस पर क्लिक करके आप यहाँ पर नया एड्रेस डाल सकते हैं, जैसे हाउस नेम, उसके बाद यहाँ पर स्ट्रीट एड्रेस, लोकेलिटी, उसके बाद पिन कोड, सिटी या फिर टाउन का नाम, उसके बाद स्टेट, और यहाँ पर ऐड कर देना है। जो करेंट होम एड्रेस है वही आपको एंटर करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर ऑक्यूपेशन टाइप सेलेक्ट करनी है। अगर आप जो है सैलरीड पर्सन है तो सैलरीड वाले ऑप्शंस पर क्लिक करें, सेल्फ एम्प्लॉयड है तो सेल्फ एम्प्लॉयड वाला, रिटायर्ड पेंशनर है तो आप यहाँ पर क्लिक करें। उसके बाद यहाँ पर कंपनी का नाम आपको सर्च कर देना है, जो कि हम पहले से ही सर्च करके रखे हैं। आप यहाँ पर कंपनी का नाम सर्च कर सकते हैं जहाँ पर आप जो है कार्यरत है। अगर अमेजोन में है तो आप अमेजोन सर्च कर सकते हैं, फ्लिपकार्ट में है तो फ्लिपकार्ट सर्च कर सकते हैं, या फिर कोई अन्य कंपनी है तो नाम से यहाँ पर सर्च कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों कंपनी नेम से पहले ना आपको यहाँ पर जो है अपना पोजीशन को सिलेक्ट करना पड़ेगा, मतलब जिस पोजीशन पर आप है, जैसे कोई सेलर है या फिर जो है आपका खुद का कुछ है तो आप यहाँ से सर्च कर सकते हैं जो भी है। जैसे यहाँ पर अगर आप सेलर है तो आप यहाँ से सेलर पर आ, सेलर जो है सर्च कर सकते हैं। तो सेलर जब सर्च करोगे तो सेलर आ जाएगा, आपको डन करना है। उसके नीचे आपको कंपनी का नाम जो है सर्च करना है। तो यहाँ पर आपको टोटल बता देना है कि आप जो है कौन से कंपनी में कौन से पोजीशन पर काम करते हैं और इस कंपनी में आप क्या काम करते हैं, वो यहाँ पर सर्च में आ जाएगा, ठीक है ना। हमने यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए डाल दिया है ये सारी चीजें। उसके बाद टर्म एंड कंडीशन को एग्री करना है और यहाँ पर सबमिट वाले ऑप्शंस मिलते हैं, सबमिट वाले ऑप्शंस पर क्लिक करना है। देखिए दोस्तों यहाँ पर पावर्ड बाय SBI card लिखी गई है, तो ये जो वेरिफिकेशन होगा वो paytm की तरफ से भी किया जा सकता है या फिर sbi की तरफ से भी किया जा सकता है। तो आप जो है जिस कंपनी में जिस पद पर कार्यरत है वही आप यहाँ पर एंटर करिएगा। तो चलिए फटाफट डिटेल हम यहाँ पर एंटर कर देते हैं, उसके बाद हम आपको सबमिट करके भी दिखा देते हैं। अभी जो हमने एड्रेस यहाँ पर डाला है उस एड्रेस पर दोस्तों पहले क्या था कि यहाँ पर जो है सर्विस अवेलेबल नहीं था, लेकिन अब जो है एड्रेस पर सर्विस अवेलेबल है। और जो हमने पिन कोड डाला है वो गांव का पिन कोड डाला है जहां पर सर्विस जो है लास्ट में ही आते हैं। तो जब इस पिन कोड पर जो है सर्विस अवेलेबल किया गया है तो आप लोग समझ जाओ कि All india सर्विस अभी जो है अवेलेबल है और आप लोग अपना पिन कोड डालकर जरूर चेक कर लीजिएगा। तो यहाँ पर हमने सारा डिटेल एंटर कर दिया है। एंटर करने के बाद हमने यहाँ पर नीचे सबमिट वाले ऑप्शंस पर क्लिक कर दिया। तो यहाँ पर मेरा डिटेल जो है एक बार फिर से सबमिट हो रहा है। यहाँ पर अप टू ए मिनट लिखी गई है, तो थोड़ा सा हम इंतजार करते हैं और देखते हैं कि इस बार प्रॉब्लम होता है या फिर नहीं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर एप्लीकेशन सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है। अब यहाँ पर कलर सेलेक्ट करने की ऑप्शंस आ रहा है, तो मैं अभी आपको कलर सेलेक्ट करके भी दिखाऊंगा।
जो कि यहाँ पर कलर में ब्लू दिया गया है और ब्लैक दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर हम चाहे तो ब्लैक भी ले सकते हैं और चाहे तो ब्लू भी ले सकते हैं, जो कि आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार के ऑप्शंस यहाँ पर नजर आए हैं। तो हम यहाँ पर ब्लू ही रहने देते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे में डिस्प्ले नेम की ऑप्शंस आता है, यानी कि आप अपने कार्ड पर क्या नाम रखना चाहते हो, तो यहाँ पर आप जो है नाम एडिट भी कर सकते हो, जो कि मेरा नाम यहाँ पर है तो मैंने इसे ऐसे ही छोड़ दिया। तो यहाँ पर दो ऑप्शंस आते हैं, एक ऑफिस एड्रेस का और दूसरा परमानेंट एड्रेस का, जो कि आपके केवाईसी डॉक्यूमेंट के साथ होंगे। जैसे आपका केवाईसी डॉक्यूमेंट आधार कार्ड हो गया, वोटर आईडी कार्ड हो गया, पासपोर्ट हो गया या फिर ड्राइविंग लाइसेंस हो गया। देखिए इसमें जो है इस कार्ड में ऑनलाइन पेमेंट इनेबल रहेंगे, अगर आप डिसेबल करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। टैप एंड पे वाला सिस्टम भी इनेबल रहेगा, पीओएस मशीन पर आप ट्रांजैक्शंस भी कर सकेंगे। और यहाँ पर जो है आप एटीएम विड्रॉवल वगैरह भी लगा सकते हैं, इन स्टोर पर परचेज भी कर पाएंगे, तो ये इनेबल रहेगा। तो यहाँ पर हमने डिटेल एंटर कर दिया है। उसके बाद सेव एंड प्रोसीड पर क्लिक करते हैं। सेव एंड प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद ईमेल पर और मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, जो कि यहाँ पर 9 मिनट तिरपन सेकेंड के अंदर आपको ओटीपी वेरीफाई करना है। तो हम थोड़ा सा इंतजार करते हैं, जब ओटीपी आ जाएगा उसके बाद यहाँ पर ओटीपी हम एंटर कर देंगे और सबमिट कर देंगे। यहाँ पर हमारे पास ओटीपी आ चुका है। चलिए हम यहाँ पर ओटीपी एंटर कर देते हैं। ओटीपी एंटर करने के बाद हमने यहाँ पर सबमिट वाले ऑप्शंस पर क्लिक कर दिया। अब यहाँ पर जो है सेविंग योर कार्ड सेटिंग, यानी कि ये जो हो रहा था वो कार्ड सेटिंग हो रहा था और फाइनली एप्लीकेशन सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है, जो कि आप देख सकते हैं मैसेज भी आ चुका है। अब यहाँ पर थोड़ा सा टाइम दिया गया है और क्या क्या डॉक्यूमेंट कलेक्ट किया जाएगा ये भी बताया गया है। तो दोस्तों यहाँ पर फाइनली आप देख सकते हैं paytm कार्ड के लिए यहाँ पर अपॉइंटमेंट जो है बुक हो चुकी है, जो कि ऊपर में आप लिखा हुआ देख सकते हैं great your appointment has booked for 10 March, यानी कि 10 मार्च के लिए अपॉइंटमेंट को बुक किया गया है। और नीचे में यहाँ पर टाइमिंग दिया गया है, जो कि आप देख सकते हैं सुबह के 10 बजे से लेकर 12 एएम तक इसका टाइमिंग दिया गया है। डॉक्यूमेंट कलेक्ट करने का टाइमिंग यहाँ पर दिया गया है। यहाँ पर आप चाहो तो यहाँ पर अपॉइंटमेंट को एडिट भी कर सकते हो। एडिट अपॉइंटमेंट पर क्लिक करके यहाँ पर क्या क्या डॉक्यूमेंट रेडी करके रखना है वो यहाँ पर बताई गई है, जो कि मैं आप लोगों को बता देना चाहूँगा। सबसे पहले यहाँ पर बताया गया है copy of Aadhaar, Aadhaar card की कॉपी जो है आपको यहाँ पर तैयार रखना है। उसके बाद कॉपी ऑफ पैन कार्ड, यानी कि पैन कार्ड की कॉपी यहाँ पर तैयार रखना है। अगर आपके पास पैन कार्ड नहीं होगा तो आप इस क्रेडिट कार्ड को नहीं ले पाएंगे और इस क्रेडिट कार्ड क्या कोई भी क्रेडिट कार्ड को आप नहीं ले पाएंगे जब तक आपका पैन कार्ड नहीं रहेगा। उसके बाद यहाँ पर ओरिजिनल एड्रेस प्रूफ, जहां पर आप जो है आधार कार्ड को शो कर सकते हैं, वोटर आईडी कार्ड को शो कर सकते हैं, पासपोर्ट या फिर ड्राइविंग लाइसेंस को आप वहां पर शो कर सकते हैं। एडिशनल डॉक्यूमेंट भी लगेंगे। एडिशनल डॉक्यूमेंट के रूप में क्या लगेगा वो हम आपको बता देते हैं। यहाँ पर दो ऑप्शंस दिया गया है, दोनों में से आप कोई भी दे सकते हैं। अगर आपके पास पहले से कोई बैंक का एक्टिव क्रेडिट कार्ड है तो उसका एक मंथ का स्टेटमेंट आप जो है यहाँ पर दे सकते हैं, उनको दिखा सकते हैं।
और यहाँ पर एक और ऑप्शन दिया गया है कि अगर आप इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करते हैं तो उसका पेपर और यहाँ पर लास्ट जो है थ्री मंथ के सेविंग्स अकाउंट की स्टेटमेंट जो कि यहाँ पर सिलेक्टेड बैंक दिया गया है, यहाँ पर बैंक लिस्ट दिया गया है, इसी बैंक में से कोई बैंक में अगर आपका अकाउंट है तो आपको यहाँ पर स्टेटमेंट देना है जो कि आप दिया है।
देख लीजिएगा।
उसके नीचे अपॉइंटमेंट आईडी होती है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर एप्लीकेशन सबमिट किया हूँ, उसके बाद अपॉइंटमेंट बुक हुई है, उसके बाद डॉक्यूमेंट कलेक्ट किया जाएगा जो कि यहाँ पर 10 मार्च को डॉक्यूमेंट कलेक्ट किया जाएगा। उसके बाद एप्लीकेशन जो है प्रोसेसिंग में जाएगा, ऐसा नहीं कि डॉक्यूमेंट कलेक्ट होगा और आपका अप्रूव हो जाएगा, एप्लीकेशन जो है प्रोसेसिंग में जाएगा। आपका डॉक्यूमेंट अगर सही रहता है तो यहाँ पर एप्लीकेशन अप्रूव्ड हो जाएंगे और अप्रूव्ड होने के बाद आपको क्रेडिट कार्ड मिल जाएगा। जिस कलर में आपने क्रेडिट कार्ड के लिए रिक्वेस्ट लगाया है वह क्रेडिट कार्ड आप लोगों को मिल जाएगा, जो कि sbi का क्रेडिट कार्ड मिलेगा, paytm SBI credit card. आप चाहो तो एफ ए क्यू एस यहाँ पर रीड कर सकते हो, एफ ए क्यू एस में सारी बातें इसके बारे में दिया गया है। यहाँ पर हेल्प एंड सपोर्ट का भी ऑप्शंस मिलता है, जिस पर क्लिक करके आप जो है मदद भी प्राप्त कर सकते हो। तो इस वीडियो में हमने आपको बताया कि कैसे आप क्रेडिट कार्ड को अप्लाई कर सकते हो और यहाँ पर जो paytm का यह क्रेडिट कार्ड है वो लगभग सभी पिन कोड पर अब जो है डिलीवर होंगे और सभी पिन कोड पर सर्विसेबल होगा। यहाँ पर मुझे लगता है कि अगर आपको प्री क्वालिफाइड के अंदर paytm का यह क्रेडिट कार्ड दिया जाता है या फिर एप्लीकेशन सबमिट करने को कहा जाता है तो श्योर है कि आपके पिन कोड पर सर्विसेबल किया जाएगा, आपके पिन कोड पर डॉक्यूमेंट कलेक्ट करने के लिए वो जरूर आएंगे। तो यहाँ पर मैंने इस वीडियो में सारा डिटेल पूर्वक आपको जानकारी प्रदान करा दिया है। आशा करेंगे दोस्तों कि आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और आप लोग वीडियो के नीचे कमेंट करके बताइए कि प्री क्वालिफाइड के अंतर्गत आपको जो है वहां पर ऑप्शंस मिल रहा है या फिर नहीं मिल रहा है। तो मिलते हैं दोस्तों फिर एक नए वीडियो में। इसी प्रकार के वीडियो प्राप्ति के लिए आप जो है इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, साथ ही साथ अपने दोस्तों तक इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि मैंने डिटेल पूर्वक आपको जानकारी दे दिया है। इसके बारे में आप अधिक जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं कि क्या बेनिफिट है इस क्रेडिट कार्ड का, क्या एनुअल चार्जेस है, क्या चार्जेस इसका है, तो आप जो है इससे पहले वाला वीडियो देखिएगा, जो कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने सबसे ऊपर लिंक दे दिया है, उस पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। तो मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में, हमें दीजिए दोस्तों इजाज़त, धन्यवाद।